तो फाइनली गाइज iPhone 11, 12 और 12 mini के प्राइस आज रिवील हो चुके हैं और तीनों के प्राइस उनके आपके होश उड़ जाएंगे। मतलब इतना तगड़ा इन्होंने भाई डिस्काउंट दिया है। और अगर आप flipkart के प्लस मेंबर्स हो तो आपके लिए आज से ही मतलब 2 अक्टूबर से सेल स्टार्ट हो चुकी है। एंड अब बिना टाइम वेस्ट करे सीधे इनके डिस्काउंट के बारे में बात कर लेते हैं। तो सबसे पहले iPhone 11 को आप amazon से 39,000 में खरीद सकते हो और 39,000 में नो डाउट दोस्तों ये काफ़ी ज़्यादा कमाल की डील है। एंड कुछ ही दिनों पहले तक ये फ़ोन amazon पे 50,000 का मिलता था, बट अभी सीधा आपको 11,000 रुपये का डिस्काउंट मिल रहा है। तो बिल्कुल अंडर 40,000 ये फ़ोन वर्थ it है। और इसके बारे में अगर और जानना चाहते हो तो भाई मैंने iPhone 11 के ऊपर ऑलरेडी एक डेडिकेटेड वीडियो बना रखी है, जहां पे इसको खरीदने के और ना खरीदने के दोनों के 5-5 रीज़न मैंने आपको बताए थे। तो उस वीडियो का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वो भी आप जाके देख सकते हो। Then next भाई अगर iPhone 12 की बात करें तो वो आप flipkart से जाके 50,000 रुपये में बाय कर सकते हो। एंड अगेन बैंक ऑफर्स का यूज़ करके आप एडिशनल 3,000 रुपये का डिस्काउंट भी ले सकते हो। मतलब टोटल कॉस्ट इसकी 47,000 पड़ेगी। मतलब यार आप यकीन कर सकते हो आज से कुछ ही दिनों पहले यही फ़ोन आपको 62,000 का मिल रहा था और अब सीधा यहाँ पे 15,000 रुपये का डिस्काउंट मिल रहा है, जो कि सही में यार बहुत ज़्यादा बड़ी बात है। और डेफिनेटली अंडर 50,000 iPhone 12 अभी के लिए सबसे बेस्ट ऑप्शन है जो कि आप लोग ले सकते हो। फिर आखिर में अगर iPhone 12 mini की बात करें तो ये भाई सबसे ज़्यादा वैल्यू फॉर मनी iPhone है अभी के लिए। इसको दोस्तों आप flipkart से 38,000 में खरीद सकते हो और बैंक ऑफर्स का यूज़ करके इसका प्राइस और भी कम होके 34,000 पे आ जाता है। और लिटरली दोस्तों इतने कम प्राइस में जो कैमरा क्वालिटी या फिर जो परफॉर्मेंस ये आपको ऑफर करता है वो भाई इस प्राइस के किसी भी फ़ोन में आपको देखने को नहीं मिलेगी। इनफैक्ट मैं तो बोलूँगा कि अगर आप iPhone SE या फिर iPhone XR लेने का भी प्लान कर रहे थे तो सच्ची में भाई उनको छोड़ के आप लोग iPhone 12 mini को बाय कर लो, आपके पैसे एकदम करेक्ट जगह पे लगने वाले हैं। और अंदर से जो एक खुशी आती है ना कि भाई इतने महंगे फ़ोन को आपने इतने सस्ते में ले लिया, तो वो फीलिंग ना अलग ही होती है। और ये आपको iPhone 12 mini के साथ ही अभी मिल सकती है। और आप में से दोस्तों अब काफ़ी सारे लोग कंफ्यूज होंगे कि iPhone 12 mini तो iPhone 11 से भी सस्ता मिल रहा है, तो दोनों में से कौन सा आपको लेना चाहिए, कौन सा आपके लिए बेस्ट रहेगा। तो सिंपल सा आंसर देता हूँ कि अगर मैं आपकी जगह होता तो भाई मैं तो iPhone 12 mini को ही चूज़ करता, क्योंकि iPhone 12 mini में फुल HD+ OLED display मिलती है जो कि iPhone 11 से तो बहुत ज़्यादा बेटर है। फिर परफॉर्मेंस, कैमरा क्वालिटी, ये सभी कुछ iPhone 12 mini का स्लाइटली बेटर ही मिलता है। और क्योंकि iPhone 12 mini 5G को सपोर्ट करता है तो भाई अगर लंबे टाइम के लिए फ़ोन ले रहे हो, 3-4 साल के लिए फ़ोन खरीद रहे हो, तो डेफिनेटली iPhone 12 mini थोड़ा सा सेफर साइड पे रहने वाला है। लेकिन इसको लेने से पहले ध्यान रखना कि यहाँ पे डिस्प्ले साइज थोड़ा छोटा मिलता है, जिससे कि शायद से आपको प्रॉब्लम हो सकती है। और ऊपर से इसका बैटरी बैकअप भी iPhone 11 जितना अच्छा नहीं मिलता है। तो मेनली दोस्तों यही दो कमियां मिलती है iPhone 12 mini में। और अगर आपको इनसे कोई प्रॉब्लम नहीं है तो भाई डेफिनेटली iPhone 12 mini आपके लिए ज़्यादा बेटर ऑप्शन है, नहीं तो आप लोग iPhone 11 के साथ भी जा सकते हो। बाकी अगर आप भी इनमें से कोई iPhone लेने वाले हो तो मुझे कॉमेंट सेक्शन में बता सकते हो। तो इतना ही था दोस्तों आज की वीडियो में, जहाँ पे एक क्विक अपडेट मैंने आपको एक तरह से दिया है एंड I hope कि आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर पसंद आती है तो लाइक शेयर सब्सक्राइब कर देना और मैं मिलता हूँ आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो में।